ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि पितृपक्ष का ये महीना चल रहा है और तुलसी माता के पेड़ के पास आपको एक कटोरी रखनी है और आपको एक छोटा सा काम करना है। आपको उस काम से पिंड दान जितना फल मिलता है उतना ही फल आपको उस उपाय को करने से मिलेगा। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे समझा रहा हूँ, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। लेकिन उससे पहले वीडियो को आप लाइक करें और जो भी लोग इस नए चैनल पर आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो आपको इस स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, तुलसी माता का पौधा दिख रहा है। आपके घर में भी होगा तुलसी माता का पौधा। आपको तुलसी माता के पौधों के पास एक छोटी सी कटोरी रखनी है। यह उपाय आपके घर का कोई भी सदस्य कर सकता है, आपके पापा, मम्मी, भाई, बहन, छोटा भाई, बड़ा भाई, कोई भी कर सकता है, ठीक है। यहाँ उम्र की कोई सीमा नहीं है, ना ही इसमें कोई छोटे बड़े की बात है, ठीक है। एक कटोरी यहाँ पर रखना और आपको अपने घर से गंगा जल लेना है। अगर आपके घर में गंगा जल नहीं है तो आपको इस उपाय को नहीं करना है। फिर से बोल रहा हूँ, आपके घर में अगर गंगा जल नहीं है तो आपको इस उपाय को नहीं करना। आपको अपने घर से गंगा जल लेना है और अपना हाथ कुछ इस तरीके से करना है जैसा कि फोटो में आपको दिख रहा होगा, ठीक है। इस तरीके से करना और पांच बार किसका नाम लेकर के, काशी विश्वनाथ महादेव का नाम लेकर, किसका नाम, काशी विश्वनाथ महादेव का नाम लेकर के अपने हाथ से इस कटोरी में कुछ इस तरीके से जल को गिराएंगे। देखो सीधा नहीं गिराएंगे, ऐसे करके नहीं गिराएंगे जैसा यहाँ पर दिख रहा है ना आपको, ऐसा नहीं गिराया जाता है। आपको इस तरीके से गिराना है। कितनी बार, पांच बार। एक बार लिया फिर गिराया, फिर दूसरी बार लिया फिर गिराया, तीसरी बार लिया फिर गिराया, चौथी बार, पांचवी बार। इस तरीके से काशी विश्वनाथ का नाम लेकर के आपको गंगा जल को उस कटोरी में आपको गिरा देना है। जो कटोरी रखी है इसी कटोरी में गिरा देना है। इससे क्या होता है, जितने भी दान होते हैं, पिंड दान का जो पूरा लाभ होता है वो आपको मिलता है और आपके जो भी पितृ होते हैं वो हमेशा खुश हो जाते हैं आपसे और आपके घर में कभी बीमारी प्रवेश नहीं करती है, माता लक्ष्मी की कभी भी कमी नहीं होती, ठीक है। अब आपके दिमाग में एक छोटा सा क्वेश्चन जरूर होगा कि भैया ये जो कटोरी है ना, इस कटोरी में जो गंगा जल है उस गंगा जल का हम क्या करें, ये तो सब आपने बता दिया। देखो गुरुजी ने भी इसके बारे में आपने बहुत, हो सकता है बहुत सारी वीडियोस देखी हो, उसमें गुरुजी ने बताया ही नहीं है कि इस गंगा जल को हमें करना क्या है। तो मैं अपनी तरफ से कैसे बता दूं, मैं तो ज्ञानी बाबा हूं नहीं। देखो लेकिन थोड़ा सा बता सकता हूँ क्या करना। इस कटोरी में जो गंगा जल ना, किसी पेड़ वगैरह के नीचे डाल देना, ठीक है। कोई भी पेड़ हो उसके नीचे डाल देना, तुलसी माता में मत डालना, किसी और पेड़ में ले जा करके डाल देना। देखो इसलिए कह रहा हूँ किसी पेड़ में डाल देना कि पेड़ में डाल दोगे तो कहाँ वहाँ पर किसी का पैर वगैरह नहीं पड़ेगा। वैसे यहाँ पर अगर पड़ा रह जाएगा या फिर आपके पैर के नीचे पड़ गया तो दोष भी लग सकता है। इसलिए इस गंगा जल को उठाना और किसी पेड़ वगैरह के नीचे डाल देना और कहीं मत डालना, ठीक है। तो कोशिश की है आपको अच्छा बताने की, समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। जो भी लोग आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं ना मेरी, चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आप लोग पता नहीं क्यों चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, कुछ पूछना हो, नहीं समझ में आया, नीचे comment में पूछ लीजिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।